वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में Geography के जो हम क्वेश्चंस कवर अप कर रहे हैं उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट जो क्वेश्चंस है उनको कवर अप करेंगे। बट आगे बढ़ें इससे पहले इंपॉर्टेंट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वाला वीडियो जो है कंप्लीट देखिएगा। बहुत सारे क्वेश्चंस आज मैं आपसे पूछने वाला हूँ, उनके आंसर्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर करिएगा। मेरे साथ में यहाँ पर पैरेलली हर एक क्वेश्चन लगाते चलिए, सिर्फ यहाँ पर आंसर देखने के लिए वेट मत करिए, खुद से कोशिश करिए, देखिए आप उसको बता पाते हैं कि नहीं। और जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछूँगा उनके आंसर ज़रूर करने की कोशिश करिएगा। सो आइए शुरू करते हैं आज के सेशन को। पहला क्वेश्चन है कि सोनभद्र जिला जो है उत्तर प्रदेश का, वो स्पर्श करता है दो राज्यों की सीमाओं को, तीन राज्यों की, चार राज्यों की या फिर पांच राज्यों की। तो सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन सी, यानी कि चार राज्यों की सीमाओं को ये स्पर्श करता है। वो चारों स्टेट कौन-कौन से हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। दूसरा ये बताइएगा यूपी के जो एकदम आखिरी जिले हैं, चाहे हम उत्तर की बात करें, चाहे हम पूर्व की बात करें, दक्षिण की बात करें या फिर हम बात करें पश्चिम की।
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। 8564880530 इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा 9696066089 इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप 7523864455 इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
ठीक है, तो उत्तर, पूर्व, दक्षिण, पश्चिम, ये चारों के चारों जो यूपी के एक्सट्रीम पॉइंट पर जिले हैं उन जिलों के नाम कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ठीक है, चलो इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित राज्यों के समूह में कौन सा एक तेलंगाना राज्य की सीमा बनाता है। अब ये आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ है। ये कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या फिर ये आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, झारखंड या फिर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, छत्तीसगढ़। तो सही आंसर ऑप्शन ए आएगा, यानी कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा अगर इन चारों राज्यों को मैं आपसे बोलूं कि इनको आप अरेंज करो और किस क्रम में अरेंज करना है जिलों की संख्या के आधार पर कि सबसे ज़्यादा ज़िले कौन से स्टेट में है, उसके बाद किसमें, उस, उसके बाद किसमें। ये ज़रा कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा, गूगल सर्च मत करिएगा। ये जो मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ बहुत बेसिक क्वेश्चन है, एग्जामिनेशन में जब पूछा जाता है राज्यों के ऊपर, क्योंकि पहला चैप्टर जो है Geography का, इंडियन Geography का, वो यही है जिसमें भारत और भारत के राज्यों के बारे में पूछा जाता है। तो ये वहाँ पर जो क्वेश्चन एक बनता है जिसमें आपसे यही पूछा जाता है कि भैया जिलों की संख्या के आधार पर बताइए या फिर इनको अरेंज करिए, तो ये कमेंट सेक्शन में ज़रा आप लोग बताइएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा सुमेल नहीं है। जो यहाँ पर सुमेल नहीं है वो आपको बताना है। अब यहाँ पर एक तरफ स्टेट दे रखे हैं और एक तरफ उनकी कैपिटल दे रखी है। त्रिपुरा की अगरतला, मणिपुर की आइजोल, नागालैंड की कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर। तो अगर हम बात करें ऑप्शन बी की, जिसमें मणिपुर की आइजोल दिया हुआ है, ये यहाँ पर गलत है, ठीक है। अब अगर मणिपुर की आइजोल नहीं है तो पहले तो ये बताइएगा आइजोल कौन से स्टेट की कैपिटल है। दूसरा ये बताइएगा कि मणिपुर की कैपिटल वो कौन सी है। ये दोनों चीज़ें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ इन सबके आंसर कल जो हमारा वीडियो आएगा उसमें मैं आपको बताऊंगा, बट यहाँ पर आप लोगों को अभी खुद से ट्राई करना है और आपको बताना है कि यहाँ पर सही आंसर क्या होने वाला है। इसके बाद अगले क्वेश्चन में आपको यहाँ पर दो सूचियाँ दे रखी हैं। अब इन दो सूचियों में एक तरफ आपको दे रखा है स्टेट और एक तरफ दे रखा है उनका कैपिटल। आपको यहाँ पर इसको नीचे कूट दिया, उसकी सहायता से इसको आपको अरेंज करना है। तो सबसे पहले हम बात करें असम की, तो असम की कैपिटल कौन सी है? दिसपुर। नागालैंड की बात करें तो नागालैंड की कैपिटल कौन सी है? कोहिमा। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल कौन सी है? ईटानगर। वहीं मेघालय की बात करें तो शिलोंग। तो यहाँ पर हमारा कोड क्या होगा? कोड होगा थ्री टू फोर वन, यानी कि थर्टी फोर फोर्टी वन, ये हमारा सही आंसर होगा। तो ऑप्शन बी जो है वो सही होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, इसमें पूछा गया कि भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश ये कौन सा है? अब ये दमन और दीव हैं, पुडुचेरी हैं, दिल्ली है या फिर ये आपका चंडीगढ़ है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका? ऑप्शन सी, यानी कि दिल्ली। ये सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है दिए गए इन केंद्र शासित प्रदेशों में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि पुदुचेरी का जो क्षेत्र है वो विभाजित पाया जाता है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र में, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल में, तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश में या फिर तमिलनाडु, कर्नाटक और गोवा में। कौन से प्रदेशों में ये जो है बटा हुआ पाया जाता है? तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन सी, यानी कि तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश। अब यहाँ पर जब ये बोला गया है कि पुदुचेरी जो है बटा हुआ पाया जाता है, तो किस तरीके से बटा हुआ पाया जाता है, कौन-कौन से एरिया इन स्टेट में पुदुचेरी के लाई करते हैं, ज़रा ये कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है, कि तमिलनाडु में कौन सा एरिया पड़ता है, केरल में कौन सा पड़ता है और आंध्र प्रदेश में कौन सा एरिया पुदुचेरी का पड़ता है। चलो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 222 नंबर का ये क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है आपसे उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजातीय समूह पाया जाता है? अब ये जो प्रजातीय समूह है ये दिनारिक है, ये मेडिटेरियन है, या फिर ये मंगोलाइड है, या फिर ये प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन सी, यानी कि मंगोलाइड है ये, ठीक है। ये उत्तर पूर्वी भारत के जो पहाड़ी और जंगली क्षेत्र है वहाँ पर ये पाए जाते हैं। अच्छा, ये बताइएगा प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड ये कहाँ पर इंडिया में पाए जाते हैं? इसके अलावा मेडिटेरियन और दिनारिक ये कहाँ पर पाए जाते हैं? ठीक है, इंडिया में, इंडिया के बाहर कहाँ पर, ये कमेंट सेक्शन में बताना। अगले क्वेश्चन की बात करें, इसमें पूछा गया है कि भारत की निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति से संबंधित है? अब ये इरूला है, खांसी है, संथाल है, या फिर ये थारू है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? संथाल। संथाल जो है ये प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड समूह से रिलेटेड है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति दिवाली को जो है वो शोक के रूप में मनाती है? सेवरल टाइम्स ये क्वेश्चन पूछा गया है। आंसर क्या होगा हमारा? थारू। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बहुत बार इसको पूछा गया है। इसके बाद आज के इस वाले क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि हमारा आज के इस वाले वीडियो का आखिरी क्वेश्चन होगा। इसमें पूछा गया है कि ऋतु प्रवास ये किया जाता है भूटियों के द्वारा, बुक्सा, जौनसारी या फिर थारू। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन ए यानी कि भूटिया। ये करते हैं ऋतु प्रवास। अच्छा, ऋतु प्रवास का मतलब क्या होता है? व्हाट डज इट मीन? ठीक है, इसका मीनिंग जरा कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्या मतलब है इसका ऋतु प्रवास का। सो, आज के इस वाले वीडियो को अब यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आई होप कि अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया था अब तक तो अब कर लिया होगा, और नहीं करा है तो अभी करिए, ठीक है, और उसके बाद ही इसको वीडियो को एंड करिएगा। Thank you so much.